वेल्कम बैक स्टुडेंस आप समों का स्वागत है आपके अपने प्यारे यूट्यूब चैनल पर इस वीडियो में मैं आपको जार्खन सेक्षिक अनुसंधान एवं परिशद परिशिक्षन परिशद राची मासी मुल्यांकन यानि मंथली एसेस्मेंट के बारे में सभी प् इस गनित परियावर अध्यान अब पुर्णांग है 40 ठीक है चलिए चैनल पर आप नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें देखिए यहां पर कोशन है हिंदी के कविता कि इस अंस को ध्यान पुर्वक पढ़िए और दिये गया प्रस्न संख्यां एक और दो के उ हमारे होते बांद तने में उसकी रसी चाहे जहां कहीं ले जाते हैं यानि पेड होते तो कितने मज़े हमारे होते हैं और क्या करते हैं उसके तने में रसी बांद करके चाहे जहां उसे बांद कर ले जाते हैं अगर सच मुझ पेड में चलते होते तो क्या होते हैं हमको अच शत्यासर यहां पर आपको देने होंगे शकर्ण पर पाइड चलती रहते यदि कल्पना की बात हो रहे यड़दि सच्मुछ चलते रहते तो हम पेडों से दूर रहते हैं चुकि हम जहां रहते हैं वहां से पेड़ फिर आगे निकल जाते हैं वह चलते रहते तो आपसन नमर डी आफ लगा देंगे सही इस कविता के अनुसार यदि देखें तो पेड़ों को हमें बांध कर कहीं भी ले जा सकते थे ठीक है हम लेकिन पेड़ यदि सच मुछ चलते तो हमें पेड़ों से काफ़ी दूर रहते दूर रहते चुकि आप जहां रहते वहां से पेड़ आगे निकल जाता मज़ा सब्द का क्यार थे मज़ा मतलब आनंद मज़ा का मतलब आनंद तो option number C आप देंगे सही हो जाएगा option number C चली बहुत अच्छा आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्ण है कौन-कौन से फल स्वाद में खटे होते हैं कम से कम चार फलों के नाम लिखें ठीक है कम से कम चार फलों के नाम लिखें जैसे आप निम्बू और क्या क्या हो सकते हैं आपको लिखना है यहाँ पर हावला आम कच्छा रहता तो तो वो भी खटे लगते हैं ठीक है संतरा यह भी खटे लगते हैं तो यह सब फल आप लिख सकते हैं उमीद करते हैं आप इसे नौट कर लिए होंगे आम पक जाता है तो मीठा लगता है लेकिन कच्छा में वो खटा लगता है ठीक है तो फल में वो भी लिख दिये दो नमर यहां आपको मिल गए अब देखिए अगला प्रस्न है इन अक्छरों से अर्थ वाले सब्द बनाई है इन अक्छरों से अर्थ वाले सब्द बनाई है देखिए रह उप है तो क्या हो जाएगा उपा रहा उपर हो जाएगा देखिए नचाय को यह तो क्या हो जाएगा यहां पर आ चाणको ठीक है ये दोनों लिख लिए, आप इसे लिख लिए, फिर अगला में बताऊंगा, उपर और अचानक हो गया है, फिर तीन नमर देखते हैं, तीन नमर आपको बताता हूँ, तीन नमर जो है, देखिए यहां पे, रधूमा, तो क्या हो जागा, मधूर, ठीक है, साका आ, तो क्या हो का जाएगा, आकास, ठीक है, ये सब्ध बन गया, ठीक है, चलिए, आप इसे लिख लिए होंगे, उमीद करता है, चलिए बहुत अच्छा, अगला है, आकास में चांद कभ दिखाई देता है, क्या वो हमेशा एक समान होता है, देखिए आकास में चांद, दिखाईडाई द अमासिया के बाद पुर्णिमा तक चांद आकास में दिखाई देते हैं चलिए अगला प्रस्ण देख लेते हैं अगला प्रस्ण जो है यह देखिए इंगलीस आ गए आपके इंगलीस आगए तो इंगलीस के प्रस्ण को भी आपके लिए जरूजी है तो चलिए इंगलीस के प्रस्ण को देखते हैं fill in the blanks with the correct pronoun तो देखिए ऐखाली जगह है यहाँ पर correct pronoun भरना है तो देखिए क्या हो जाएगा? यहाँ पर he यह जो है सही होगा यानि एक नमर आंसर आपके सही होगे तो आंसर देखो ही जो है न प्रोनावन तो ही इस रामकुमर ठीक है आगे बढ़ते हैं तो जेंडर नाउन को चेंज करते हुए यह जो सेंटेंस लिखा आया इसको फिर से लिखना होगा ठीक है तो इसको लिखने के लिए देखें ग्रेंड फादर है न यहां सिर्फ आप ग्रेंड मदर लिख देंगे देखें माई ग्रेंड मदर माई ग्रेंड मदर गैब मी दिस वाज पूरा रहेगा वही सिर्फ ग्रेंड फादर के जगा ग्रेंड मदर लिखे देंगे ठीक है मैं इसको आपको बता देता हूँ करेंड मदर फिक अ ग्रेंड मदर ठीक है अदशी ग्रेंड मदर लिखे देंगे कहाँ पर लिखेंगे मदर तह यहां से यहां तक है अगला प्रसना है answer the following questions in a complete sentence one who stitches your cloth तो one who stitches your cloth उसे क्या कहते हैं तो in a complete sentence में आपको answer देना है तो देखिए और टेलर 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 स्टीचेज और एक चीज और कर सकते हैं यदि answer रूप में देखा जाए तो यहां टेलर देदेंगे टी ए आई एल ओ यहां पर ठीक है चलिए बहुत अच्छा आगे बढ़ते हैं from which state does महेंदर सिंग धौने बिलोंग टो तो महेंदर सिंग डोली कहां से बिलोंग करते हैं महेंदर सिंग धौने बिलोंग करते हैं जारखंड से तो महेंदर सिंग धौने ठीक है यहां तब लिख लिए महेंदर सिंग धौने उसके बाद मैं बताता हूं अंसर यहें पर लिख देता हूं बिलोंग टू जारखंड ठीक है महेंदर सिंग धौने पहले लिख वाई है और उसी में जोड़ दें बिलोंग स्टू जारखंड ठीक है अब सॉट आंसर देना चाहेंगे तो यहां पर आप जारखंड लिख सकते हैं चले अगला है अगला है अगला है अकरदिंग टू दपॉइं गेम्स फोर फन विच गेम्स दू चिल्डन प्ले इन पार्क तू देखे किर्केट ठीक है फुटबाल यह सबी गेम्स जो चिल्डन पार्क में खेलते हैं आप इसे नौट कर लेंगे चलिए अगला है राइट टू लाइन्स ओन मेहंदर सिंग धॉन इस क्रिकेटर ठीक है अप लिख देखे हैं मैं दोनी इसे क्रिकेटर दूसरा है दूसरा लाइन भी अब लिख सकते हैं अगला प्रस्न है गनीत के प्रस्न है यह जो संख्यां दी हुई न विकल्प इसको बढ़ते क्रम में लिखना तो बढ़ते क्रम में मतलब सबसे छोटा अठाइस उसके बाद 32 उसके बाद 34 तो आपसर नमर सी सही होगा ठीक है यह बढ़ते क्रम में अठाइस के बाद 32 उसके फिर 34 फिर 46 अब देखिए 96 और 34 को जोड़ने पर कितना मिलता है आप देखिए यहीं पर जूड़ दीजिए 34 को जोड़िए कितना मिलेगा यहाँ सुननी हो गया नो तीन बारा और एक तेरा ठीक है 130 तो 130 जहाँ पर है आप आंसर लिखे दोगे बी नमर आगे बढ़ते हैं देखिए अगला प्रस्न है लगवत्री प्रस्न है दो सेंकड़ा पांच दाही और तीन इकाई और तीन सेंकड़ा दो दाही और पांच इकाई को जोड़ने पर कितना प्राप्तर तो इसका अंसर देख लिएते हैं जैसा कि प्रस्न में था दो सेंकड़ा पांच दाही तीन इकाई और यहां पर देखें तीन सेंकड़ा दो दाही और पांच इकाई इनको जोड़ने पर कितना मिलेगा अब देखिए ऐसे कर सकते हैं इनको जोड़िएगा ऐसे करके ठीक है इनको जोड़िए देखिए इधर कि दर वाला जोडने पर पांसो तीरेपन आता है इदर वाला जोडने पर 305 आता है और टोटल जोडने पर 578 आता यह आपके अंसर हुए ठीक है अगला प्रस्न है कि शाट्सो चाट्सो यृक्सो बिसे हो 27 को जोडने पर कितना मिलेगा देखिए 736 और एक सो माइज जोड़ने पर मिलेगा कितना देखो छॉच्व, साथ, तीरह के तीन हाथ में, एक तीन पाँच और एक छह, और साथ, आर एक 8 860 मिलेगा ठीक है, चार नमर काँज तीरह कांज सी, तो यहां पे लिख देंगें आप अप 860 आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्न है किसी गाउं में 438 पूरुस 412 माहिला और 77 बचे हैं तो गाउं में कुल कितने बेखती हैं ठीक है तो इसके लिए 4 नमर है सभी को जोड़ेंगे तो कुल बेखती मिल देगा है 438 412 और 77 इनको जोड़ेंगे तो कितना मिलेगे 8 दू 10 अर 17 17 के साथ हाथ में 1 बचा देखिए 3 रेक 4 7 11 रेक 12 के 2 हाथ में 1 बचा 448 रेक 9 तो 927 इसका सही अंसर होगा 927 ये पुरूस को महिला को और बच्चे को जोड़ दिये तो 927 आए ठीक है अगे बढ़ते हैं अगला सवाल जो है वो आपके सामने है परियावरल अध्यान से ठीक है किस के कारण हमारे आस पास पास का वात आउरण साफ हो जात है कि मैं सिधा अनसर बता देता हूं डेकरों गे ज है सही हो गये चील गीध और कोगो मरे हुए जन्टूओं को घाए इस काराण से हमारे वात आउर मरिये जन्तू रहेंगे तो वात आउरण गंदा हो जाएगा ठीक है अपसन नमर डी लगा देंगे इसमें सही है इन में से कौन सा कथन सही है अब देखें हमारे आसपास के लोग अलग अलग परकार के काम करते हैं यह तो सही लग रहा है घर के परतिक सदस को घर काम नहीं करना चाहिए गलत है अपने परोष के लोगों के साथ संबंद सही हो कि भावना नहीं रखनी चाहिए गलत है पढ़ाई कम घर के काम ज्यादा करने चाहिए गलत है तो यह नमर सही हो ठीक है चलिए अगला प्रस्न है आप अपने दोस्त के साथ कौन-कौन से खेल खेलते हैं कि नहीं चार खेलों के नाम बोले तो आप नाम लिख कि आंयरे कि है जब फूटवड भी खेलते हैं अवार फूटबॉल भी खेलते हैं और लिखिते हैं और एको आप फूटवॉल भी खेलते हैं लिख सकते हैं त numberly रूप अगला अपने अपने घर में क्या-क्या करते हैं कि नहीं चार कामों के नाम लिखे तो पढ़ाई करते हैं साफ सफाई करते हैं ठीक है उसके बाद खेलते हैं घर के अंदर भी खेलते हैं खेल करते हैं और काम करना तो काम करने में और कुछ दे सकते हैं काम करने में मदद करना दे सकते हैं किसी का भी मदद करना तो वह एक तरह से काम हुआ चले, बहुत अच्छा, अगला है, दिगर तरिका में लिखिए, पोधे से मिलने वाले खाने की चीज़ है, तो फल, जड, फूल, ये सब खाने के चीज़ है, जनतुओं से मिलने वाले खाने वाले चीज़ है, तो मीट, दूद, ठीक है? ये सभी मिल जाते हैं, चले, बहुत अच्छा, ये आपके क्लास 3 के सभी आंसर से मिल गए, चैनल पर अपने हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले,